Hello friends, welcome back to my channel. तो आज मैं आपके लिए office lunch box की रेसिपी लेकर आई हूँ, जो कि सिर्फ पाँच मिनट में बनके तैयार हो जाएगा और जो कि बहुत ही ज़्यादा healthy भी है। सुबह सुबह का जो टाइम होता है उसमें आप एक्सपेरिमेंट्स नहीं कर सकते, सब कुछ आपको प्री प्लान करके रखना पड़ता है और सुबह बस असेंबल करिए और लंच बना के रेडी कर दीजिए। तो आज की रेसिपी सिर्फ आप लोगों के लिए है जो कि ऑफिस जाते हैं या फिर वर्किंग लेडीज़ हैं या फिर हस्बैंड लोग हैं, आप लोग बनाइए, सिर्फ पाँच मिनट लगेगा इसको बनाने में। तो उम्मीद करती हूँ आपको ये रेसिपी पसंद आएगी। तो चलिए मेरे किचन में और बनाना शुरू करते हैं office lunch box. तो देखिए पाँच मिनट में बनने वाला ऑफिस लंच के लिए सबसे पहले यहाँ पर मैंने दो टेबलस्पून ले लिया oil. Oil में अब मैं एक पिंच डाल दूँगी हींग और आधा टीस्पून cumin seeds. कुछ सेकंड्स के लिए इसको रोस्ट कर लेंगे और उसके बाद हम इसमें डालेंगे तीन से चार हरी मिर्च और एक इंच अदरक के टुकड़े को चॉप कर रखा था वो डाल दिया है और उसी के साथ साथ एक छोटी प्याज भी डाल देंगे। अब प्याज को आपको सिर्फ दो से तीन मिनट के लिए फ्राई करना है, मतलब प्याज को आपको सिर्फ फ्राई करना है, उसको सॉफ्ट नहीं करना है, कलर चेंज नहीं करना, मतलब प्याज में ना हल्का सा एक क्रंच होना चाहिए। तो देखिए यहाँ पर दो मिनट के लिए मैंने हाई फ्लेम पे प्याज को भूना था। अब मैंने यहाँ पर डाल दिया एक छोटा टमाटर, उसे भी हम दो से तीन मिनट के लिए फ्राई करेंगे। हल्का सा नमक डाल देंगे ताकि जो टमाटर है ना जल्दी से पक जाए। तो इस पूरी रेसिपी में हम फ्लेम को रखेंगे हाई पे। इस रेसिपी को हम ढक कर नहीं पकाएंगे और आप चाहें तो यहाँ पर कोई और वेजिटेबल्स ऐड कर सकते हैं, पर जो भी वेजिटेबल्स ऐड करेंगे उन्हें आप पहले से बॉईल करके रख लेगा, मतलब इस रेसिपी में हम ज़्यादा कुकिंग नहीं कर रहे हैं। तो देखिए दो मिनट के लिए टमाटर को भी मैंने फ्राई कर दिया था। तो अब यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ दो मसाले डाल रहे हैं, वन फोर टी स्पून हल्दी पाउडर और आधा टीस्पून यहाँ पर मैं डाल रही हूँ pav bhaji masala. Pav bhaji masala हर किसी के घर में आराम से मिल जाता है। pav bhaji masala डालेंगे ना इस रेसिपी में बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है, पर ज़्यादा मत डालेगा क्योंकि pav bhaji मसाले का जो फ्लेवर होता है वो थोड़ा स्ट्रॉन्ग होता है। तो देखिए अब इस रेसिपी का जो मेन इंग्रेडिएंट है वो है एक कप लिए साबुत हरी मूंग। तो यहाँ पर मैंने रात में आधा कप हरी मूंग जो होती है साबुत वाली उसे भिगो के रख दिया था और सुबह थोड़ा सा पानी डाल के बस हाई फ्लेम पे एक विसल आने तक इसको पकाया था। एक विसल के बाद इसको ऑफ़ कर दिएगा आप। तो देखिए यहाँ पर थोड़ा सा पानी था तो इसलिए मैंने हाई फ्लेम पे दो से तीन मिनट के लिए ये जो हरी मूंग है ना उसे भी मैंने फ्राई कर लिया था। आधा कप डालेंगे यहाँ पर हम चावल और इस चावल को भी हम अच्छी तरीके से मिला लेंगे। इस पॉइंट पे आप नमक चेक कर लेगा, नमक कम है तो नमक एडजस्ट कर लिएगा। और देखिए यहाँ पर बढ़िया सा लग रहा है ना, लंच बन के हमारा ऑलमोस्ट तैयार हो गया है। लास्ट में हम इस पे डालेंगे थोड़ा सा धनिया पत्ता, जिससे और भी ज़्यादा फ्लेवरफुल हो जाएगा। आप चाहें तो लास्ट में इसमें आधा नींबू का रस भी डाल सकते हैं, बट मैं अभी यहाँ पर वो ऐड नहीं करूँगी। तो बस मिक्स कर दिया है, गैस को मैंने ऑफ़ कर दिया है और पाँच मिनट में बस हमारा ऑफिस लंच बनकर रेडी। तो चलिए इसके साथ आज मैं सर्व कर रही हूँ एक कुकुम्बर रायता, मतलब खीरे का रायता मैं सर्व करूँगी। उसके लिए मैंने एक खीरा लिया है और इसे मैंने वॉश कर रखा है। अब मैं इसे ग्रेट कर लूँगी। आप चाहें तो स्किन रिमूव करके भी ग्रेट कर सकते हैं। इसको ग्रेट करना है और इसका सारा जो जूस है वो आपको निकाल देना है। अब आपको क्या करना है, एक बोल में आपको तीन से चार टेबलस्पून भर के लीजिए दही। दही है ना ज़रा खट्टा वाला मत लीजिएगा, थोड़ा फ्रेश लीजिएगा।
दही डाल दिया है और उसी के साथ साथ अब हम यहाँ पर हल्का सा नमक डालेंगे। नमक ज़्यादा मत डालिएगा, हल्का ही डालिएगा। और अब मैं यहाँ पर डाल रही हूँ भुना कुटा ज़ीरा, इससे बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है। देखिए जितने भी मसाले मैं डाल रही हूँ ये आप अपने चॉइस के हिसाब से डाल सकते हैं। यहाँ पर मैंने दो पिंच डाल दिया है। यहाँ पर वन फोर टी स्पून मैंने डाल दिया है चीनी। चीनी बहुत अच्छा फ्लेवर देता है रायते में। और उसी के साथ साथ वन फोर टी स्पून से थोड़ा सा कम चाट मसाला। इन सबको आपको अच्छी तरीके से मिक्स कर देना है। नमक देख कर डालेगा क्योंकि चाट मसाले में भी नमक होता है। जो ग्रेट किया हुआ खीरा था उसका सारा मैंने जूस निकाल दिया था और इसमें मैंने डाल दिया है। अगर आप जूस के साथ डालेंगे तो ये जो रायता है ना बहुत ज़्यादा पतला हो जाएगा। और देखिए हमारा बढ़िया सा यहाँ पर खीरे का रायता बनकर तैयार हो गया। आप चाहें तो इसे छौंक सकते हैं, बट मैं आज इसे छौंकूँगी नहीं, इसी तरीके से प्लेन रखूँगी। तो चलिए अब ऑफिस के लिए लंच को पैक भी कर लेते हैं। तो देखिए यहाँ पर हमारा हाई प्रोटीन बहुत ही मज़ेदार सा यहाँ पर हमारा राइस बनकर तैयार हो गया है और इसे मैंने सर्व कर लिया है खीरे के रायते के साथ। उम्मीद करती हूँ दोस्तों आपको ये पाँच मिनट में बनने वाला ऑफिस लंच पसंद आया होगा। पसंद आए तो प्लीज़ उसे लाइक करिएगा, शेयर करिएगा, मेरा हम्बल रिक्वेस्ट है। अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ उसे सब्सक्राइब कर दीजिएगा। उसके अपोजिट जो ये बेल का आइकन है इसे ज़रूर से ज़रूर क्लिक करिएगा। तो चलिए अगली और अच्छी रेसिपी के साथ आऊँगी, तब तक के लिए बाय बाय।